सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि जो आप IPM कोर्स करते हो, इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन मैनेजमेंट, जिसको अक्सर बोला जाता है BBA प्लस MBA का कोर्स पांच साल का, कुछ लोग बोलते हैं बीए प्लस MBA का कोर्स, तो एग्जैक्टली वो क्या है और इसके अंदर आपको पांच साल के अंदर क्या कुछ पढ़ने को मिलता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटे से इन्फॉर्मेशन और मैं आपको देना चाहूंगा, जो मैं हमेशा देता हूं, कि अगर आप एक BBA, बीएमएस और IPM के एस्पायरिंग स्टूडेंट हो, अगर आप एंट्रेंस एग्जाम्स टारगेट कर रहे हो, IIMs के लिए IPMAT एंड JIPMAT टारगेट कर रहे हो, या फिर आप डीयूजेड देना चाहते हो, क्राइस्ट है, सिम्बायोसिस है, नरसी मोनजी है, इसके अलावा आप जेवियर्स देना चाहते हो, आईपीयू सेट देना चाहते हो, तो मेजर जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स है हम लोग आपकी प्रिपरेशन भी करवाते हैं। whatsapp नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आपने whatsapp पर एक हेलो सेंड कर दीजिए, हम लोग आपको डेमो वीडियोस प्लस कोर्स की डिटेल्स सेंड कर देंगे। अगर आपको डेमो वीडियो सही लगती है तो आप भी एनरोल कर सकते हो और आज से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो IPMAT JIPMAT के लिए और बाकी जो एंट्रेंस एग्जाम्स है उन सभी के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होगा कि IPM का मतलब क्या होता है, क्या वो ट्वेल्थ क्लास के बाद भी डायरेक्टली IIMs के अंदर जा सकते हैं। तो देखिए IPM का एग्जैक्टली मतलब है integrated programme in management. Exactly इसको BBA प्लस MBA बोलते हैं और बीए प्लस MBA भी बोलते हैं। और इसके अंदर आप डायरेक्टली ट्वेल्थ क्लास के बाद ज्वाइन कर सकते हो IIMs को, जैसे कि बीए एलएलबी होता है, बीकॉम एलएलबी होता है, उसी तरह से एग्जैक्टली ये भी एक पांच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स है। अब सवाल ये आता है कि इस कोर्स के अंदर आपको पांच साल के अंदर क्या पढ़ने को मिलता है, क्या इनका कोर्स करिकुलम होता है और एग्जैक्टली BBA प्लस MBA है या फिर वो बीए प्लस MBA है। तो अब देखिए जो मैं आपको बताने वाला हूं उसको आप जरा ध्यान से सुनने की कोशिश करना। चाहे फिर वो IIM Indore है, चाहे फिर वो IIM rohtak है, चाहे फिर वो IIM Jammu bodhgaya या फिर रांची है, चाहे फिर वो कोई भी IIM है, पहले जो तीन साल होते हैं उसके अंदर आपको एक होलिस्टिक डेवलपमेंट देखने को मिलती है, यानी कि आपको हर चीज पढ़ने को मिलती है पहले तीन साल के अंदर। एंड जो लास्ट के टू इयर्स होते हैं उसके अंदर आपको कोर MBA के सब्जेक्ट्स पढ़ने को मिलते हैं। मैं आपको एक बार दिखाने वाला हूं कि क्या क्या आपको पढ़ने को मिलता है IIM Indore के अंदर, तो आप एग्जैक्टली समझ भी जाएंगे। और मैं बात करूं IIM rohtak की, तो रोहतक एग्जैक्टली ये बोलते हैं कि हम लोग BBA प्लस MBA करवाते हैं, एंड जो आपका IIM Indore है वो बोलता है हम बीए प्लस MBA करवाते हैं। लेकिन जब मैंने उनके कोर्स करिकुलम को देखा, मैंने रोहतक भी देखा, मैंने इंदौर भी देखा, तब मुझे एग्जैक्टली रियलाइज हुआ कि पहले तीन साल के अंदर एक होलिस्टिक डेवलपमेंट है एंड लास्ट के टू इयर्स के अंदर वो MBA करवाते हैं, चाहे फिर IIM rohtak हो चाहे फिर IIM Indore हो, लगभग कोर्स करिकुलम सेम ही है एक दो सब्जेक्ट्स को छोड़ करके। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं IIM Indore का फर्स्ट थ्री इयर्स का क्या कोर्स करिकुलम है एंड लास्ट टू इयर्स का क्या कोर्स करिकुलम है। तो अगर मैं बात करूं आपके टर्म वन की, यानी कि सेमेस्टर वन की, कि आपको क्या क्या पढ़ने को मिलता है, जैसे आपको फिलहाल स्क्रीन पर दिख रहा है, तो देखिए यहां पर आपको माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़नी है, वेल एंड गुड, काफी बढ़िया सब्जेक्ट है आपके जो फील्ड है उसके हिसाब से। इसके बाद आपको देखो यहाँ पर कैलकुलस है, इसके अलावा फिर स्टैटिस्टिकल मेथड्स है, फिर यहाँ पर सोशियोलॉजी भी आ जाता है, फिर यहाँ पर फिलोसफी भी आ जाता है, फिर यहाँ पर इंग्लिश आपको पढ़नी है, इसके अलावा फिर एल्गोरिथम्स है, डांस है, ड्रामा है। तो आप समझ सकते हैं कि एक तरह का एक होलिस्टिक डेवलपमेंट यहाँ पर है। यहाँ पर आपको आर्ट्स के सब्जेक्ट्स भी पढ़ने हैं, यहाँ पर आपको साइंस के भी पढ़ने हैं, आपको कॉमर्स के सब्जेक्ट्स भी पढ़ने को मिलते हैं टर्म वन के अंदर। अब देखते हैं टर्म टू के अंदर क्या आपका सिलेबस होने वाला है। तो मैं टर्म टू की बात करूं, अगेन यहाँ पर देखो पहले माइक्रो इकोनॉमिक्स था, यहाँ पर मैक्रो इकोनॉमिक्स आ गया है। मैक्रो इकोनॉमिक्स लार्ज स्केल पर, माइक्रो इकोनॉमिक्स इंडिविजुअल लेवल पर। इसके अलावा देखो फिर यहाँ पर अगेन कैलकुलस है, प्रोबेबिलिटी है, साइकोलॉजी है। इसके अलावा फिर वहां पर अगेन इंग्लिश आ जाता है। फिर यहाँ पर इंट्रोडक्शन टू सी भी आ जाता है, यानी कि कंप्यूटर लैंग्वेज जो है वो भी यहाँ पर आ गया। फिर अगेन डांस एंड ड्रामा आ गया। तो आप देख सकते हो होलिस्टिक डेवलपमेंट आपको सेकंड टर्म के अंदर भी देखने को मिल रहा है। एंड एग्जैक्टली इसी तरह से आप देख सकते हो यार थर्ड टर्म के अंदर भी माइक्रो इकोनॉमिक्स का सेकंड पार्ट आ गया, फिर यहाँ पर एल्जेब्रा आ गया, पॉलिटिकल साइंस भी यहाँ पर आ गई है यार, <laughs> पॉलिटिकल साइंस भी आपको पढ़नी है। इसके अलावा फिर इंट्रोडक्शन टू डेटाबेस भी है। इसके अलावा फिर अगेन डांस एंड ड्रामा है। टर्म फोर के अंदर मैक्रो इकोनॉमिक्स है, न्यूमेरिकल एनालिसिस भी है, इसके अलावा साइकोलॉजी है, अगेन पॉलिटिकल साइंस का सेकंड पार्ट आ गया, फिर लैंग्वेज स्किल है, इंग्लिश आ गई, इसके अलावा फिर क्रिटिकल थिंकिंग आ गई, राइटिंग स्किल्स आ गई, फिर फ्रेंच लैंग्वेज यहाँ पर आ जाती है। तो आप देख सकते हो अगेन होलिस्टिक डेवलपमेंट है। अब हम आ जाते हैं हमारे थर्ड ईयर पर। थर्ड ईयर यानी कि term fifth and term six पर। तो एग्जैक्टली वही सारा का सारा पैटर्न आपको यहां पर भी देखने को मिल रहा है term four, term fifth and six के अंदर, यानी कि थर्ड ईयर के अंदर। अब आप समझिए कि पहले तीन साल के अंदर आपको एग्जैक्टली सब कुछ पढ़ने को मिलता है, क्योंकि देखिए जब भी आप BBA, बीएमएस या फिर IPM करते हुए मैनेजमेंट के कोर्सेज है, किसी भी कंपनी को अगर अपनी कंपनी के अंदर मैनेजर्स हायर करने हैं, या तो वो BBA, बीएमएस से करते हैं, या फिर वो MBA से करते हैं, या फिर वो IPM से कर लेते हैं। IPM भी एग्जैक्टली MBA होता है लास्ट टू ईयर्स के अंदर। तो अगर आप एक मैनेजर के पोस्ट पर जा रहे हो तो वहां पर आपको किसी भी सिचुएशन के साथ टैकल करने को मिल सकता है, किसी भी सिचुएशन को आपको टैकल करना पड़ सकता है। तो इसीलिए एक होलिस्टिक डेवलपमेंट बहुत ज्यादा जरूरी होती है जो आपको ये पहले तीन साल के अंदर करवाते हैं। अब हम बात करते हैं लास्ट ईयर की, जिसके अंदर आपको एग्जैक्टली जो आपका MBA का होता है वो आपको पढ़ने को मिलता है टर्म एट के अंदर। तो मैं टर्म एट की बात करूं तो यहां पर आप देख सकते हो बिजनेस हिस्ट्री हो गया, वेब डेवलपमेंट है, बिजनेस गवर्नमेंट एंड सोसाइटी है, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट है, मीडिया लिटरेसी है, इसके अलावा इंडियन इकोनॉमी है, एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स है, मोबाइल डेटा मैनेजमेंट है। एक दो सब्जेक्ट हो सकता है थोड़े अलग है, लेकिन ज्यादातर जो सिलेबस है आप देख सकते हो यार जो MBA का बेसिक सिलेबस होता है उस, उस तरह का आपको सिलेबस देखने को मिल रहा है यहाँ पर एट टर्म के अंदर। इसके अलावा अगर मैं बात करूं फिर देखो पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी हो गया, ये भी एक आ, उसी फील्ड का सब्जेक्ट है। तो इसी तरह से आपको सारे के सारे सब्जेक्ट देखने को मिल रहे हैं टर्म एट के अंदर, जिसके अंदर इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम भी है, इसके अंदर डिस्कवरिंग सेल्फ भी है। इसके अलावा हम बात करूं टर्म नाइन्थ की, तो यहां पर आप देख सकते हो यार मॉनेटरी मैक्रो इकोनॉमिक्स हो गया, कंपटीशन पॉलिसी हो गया, टॉपिक्स इन मैक्रो इकोनॉमिक्स हो गया, नेचर वॉचिंग है, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस है, इसके अलावा एसेंशियल ह्यूमन वैल्यूज हो गया। तो इस तरह के आपको सब्जेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं जो कि लास्ट आपके टू इयर्स के अंदर आपको पढ़ने को मिलेंगे, यानी कि जो कोर MBA के सब्जेक्ट्स हैं वो आपको पढ़ने को मिलते हैं। तो अब अगर आपको ये कभी कहे कि यार ये BBA प्लस MBA या फिर बीए प्लस MBA, तो आप उसे बोल देना कि ये थ्री प्लस टू इयर्स का कोर्स है, जिसके अंदर तीन साल में होलिस्टिक डेवलपमेंट प्लस MBA का ये कोर्स है। तो I hope आज की वीडियो काफी ज्यादा सही लगी होगी IPM के एस्पायरिंग स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि उन्हें एग्जैक्टली पता चल गया कि उन्हें क्या जाकर के वहां पर पढ़ने को मिलता है, चाहे फिर वो IIM Indore है, IIM rohtak है, जम्मू, bodhgaya, रांची है, लगभग सेम सिलेबस ही आपको देखने को मिलता है, holistic development plus MBA. So हाँ, छोटी सी वीडियो थी लेकिन काफी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए रही होगी जो भी IPM के एस्पायरिंग स्टूडेंट है। अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो IPM के एंट्रेंस एग्जाम IPMAT की या फिर जो JIPMAT है IIM Jammu and IIM bodhgaya के लिए, तो हम लोग आपकी प्रिपरेशन भी करवाते हैं। whatsapp number डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप एक हेलो सेंड कर दीजिए। और अगर आप एनरोल कर करते हो, पढ़ाई शुरू करते हो आज से ही, तो उसके अंदर आपको सबसे पहले वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं सभी टॉपिक्स के। मान लीजिए आप IIM Indore दे रहे हो, IIM Indore का आपका एग्जाम पैटर्न होता है वर्बल एंड क्वांट्स का, क्वांट्स के अंदर हायर मैथ्स भी आता है। अगर आप IIM rohtak दे रहे हो, रोहतक का होता है verbal logical reasoning and quants का। अगर आप JIPMAT दे रहे हो जम्मू एंड bodhgaya के लिए, तो उसका होता है फिर verbal logical reasoning, data interpretation and quants का। तो जितना भी आपका टॉपिक, जितने भी आपके टॉपिक्स हैं, जितने भी आपके सेक्शंस हैं, उन सभी के वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। वीडियो लेक्चर्स के अलावा सारे के सारे टॉपिक टेस्ट आपको मिल जाएंगे, जिसके अंदर दस पंद्रह हजार के आसपास क्वेश्चन हम देते हैं स्टूडेंट्स को प्रिपरेशन करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। इसके अलावा आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, IIM Indore के मॉक टेस्ट अलग होंगे, रोहतक के अलग होंगे एंड JIPMAT के अलग होंगे, क्योंकि देखिए इनका जो एग्जाम पैटर्न है वो भी डिफरेंट है। इसके अलावा आपको वहां पर हम लोग प्रोवाइड करते हैं ई बुक्स, तो आप ई बुक्स से भी पढ़ाई कर सकते हो, आपके लैपटॉप के अंदर, फोन के अंदर, जिसके अंदर भी आप यूज करना चाहते हो ई बुक्स आप यूज कर सकते हो। इसके अलावा उसके अंदर हम लोग आपको एक doubt solving portal देते हैं, कहीं भी कोई डाउट है फैकल्टी उसको सोल्व करती है। इसके अलावा उसके अंदर आपको एक Study planner मिलता है, हर रोज आपको किस तरह से पढ़ाई करनी है। तो एक परफेक्ट प्रिपरेशन पैकेज है सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, whatsapp number डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप आज से ही अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।